इस वीडियो में आज हम मुख्य उपनिषदों के नाम जानेंगे, वो भी उपनिषदों के अनुसार, यानी वेदों के अनुसार। उपनिषद शब्द का साधारण अर्थ है समीप बैठना। चार वेद में भी एक वेद के चार भाग किए गए, उन्हें मंत्र, संहिता, ब्राह्मण, आरण्यक और उपनिषद कहते हैं। वेद के अनुसार यानी मुक्तिकोपनिषद के अनुसार 108 मुख्य उपनिषदों का वर्णन मिलता है। आजकल 220 उपनिषद लगभग प्राप्त हैं। मुक्तिकोपनिषद में एक चौवालीस में कहा गया कि सब उपनिषदों का सार 108 मुख्य उपनिषद हैं। इन उपनिषद को मुख्य रूप से प्रमाण माना जाता है। वैसे 108 उपनिषदों में भी कुछ महापुरुषों ने केवल 9 उपनिषद को प्रमुख माना। वे कुछ इस प्रकार हैं। पहला है ईशावास्योपनिषद, यह शुक्ल यजुर्वेद से है। दूसरा है केनोपनिषद, यह सामवेद से है। तीसरा है कठोपनिषद, यह कृष्ण यजुर्वेद से है। चौथा है प्रश्नोपनिषद, यह अथर्ववेद से है। पांचवा है मुंडकोपनिषद, यह भी अथर्ववेद से है। छठा है मांडुक्योपनिषद, जो अथर्ववेद से है। सातवां है ऐतरेयोपनिषद, जो ऋग्वेद से है। आठवां है तैत्तिरीयोपनिषद, जो कृष्ण यजुर्वेद से है। और श्वेताश्वतरोपनिषद, जो कृष्ण यजुर्वेद से है। अब कुछ महापुरुषों के अनुसार दस मुख्य उपनिषद है। वे कहते हैं कि उपर्युक्त नौ उपनिषद में से श्वेताश्वतरोपनिषद को हम मुख्य उपनिषद नहीं मानते हैं, क्योंकि आदि जगत गुरु शंकराचार्य ने श्वेताश्वतरोपनिषद पर भाष्य नहीं लिखा है। आदि जगत गुरु शंकराचार्य ने जिन दस उपनिषदों पर भाष्य लिखा है तथा वे दस उपनिषद मुक्तिकोपनिषद में क्रमानुसार कहा भी गया है, इसलिए हम उन्हीं दस उपनिषद को मानते हैं। वे दस उपनिषद मुक्तिकोपनिषद में क्रमानुसार इस प्रकार हैं: ईश, केन, कठ, प्रश्न, मुंडक, मांडुक्य, तैत्तिरीय, ऐतरेय, छांदोग्य तथा बृहदारण्यक उपनिषद। ध्यान रहे, वैसे तो सारे उपनिषदों के प्रमाण सभी संत मानते हैं, किंतु मुख्य उपनिषद इसलिए कहे गए हैं क्योंकि इनमें सभी उपनिषदों का सार मिलता है। तो कुछ आचार्यों ने यह कहा कि मुक्तिकोपनिषद में कहा गया दस उपनिषद, इसको भी हम मुख्य उपनिषद मानते हैं, और जो आचार्यों ने श्वेताश्वतरोपनिषद को मुख्य उपनिषद नहीं माना था, क्योंकि शंकराचार्य ने उस पर भाष्य नहीं लिखा है, तो हम इस तर्क को अस्वीकार करके उसको भी इन दस उपनिषद में जोड़ करके कुल ग्यारह उपनिषद को मुख्य उपनिषद हम मानते हैं। इस प्रकार कुल ग्यारह मुख्य उपनिषद हैं, इन्हें ही मुख्य उपनिषद कहा जाता है। अस्तु, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें। आपको वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में अवश्य बताएं, और अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें।